जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Chunnu Gk Centre पर। और आज जो टॉपिक है वो है आपका मॉडल प्रैक्टिस सेट तीन, जिसमें मैं झारखंड सामान्य ज्ञान लेकर आया हूँ, जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। झारखंड सामान्य ज्ञान से चालीस प्रश्न आता है दोस्तों, तो उसको पूरा जरूर देखिएगा। पहला प्रश्न क्या है? तो पहला प्रश्न है कि तमाड़ विद्रोह कब हुआ? तमाड़ विद्रोह कब हुआ ये आपको बताना है। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, मैं फटाफट बताऊंगा, ऑप्शन नहीं दूंगा। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सत्रह सौ बिरासी में। तमाड़ विद्रोह जो हुआ था सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में ठाकुर भोलानाथ सिंह के नेतृत्व में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, नागवंशी राजा ने सर्वप्रथम नवरत्न नामक पंचमंजिला भवन का निर्माण कहाँ करवाया? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दोईसा। याद रखिएगा, नागवंशी राजा ने दोईसा में नवरत्न नामक पंचमंजिला भवन का निर्माण करवाया और दोईसा नागवंशी शासकों की राजधानी थी, ये भी साथ में याद रखिएगा। चलिए अगला है, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था में पड़हा पंचायत का प्रमुख होता है, कौन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पड़हा राजा, ठीक है। पड़हा पंचायत का प्रमुख पड़हा राजा होता है। अगला सवाल देखते हैं कि खरवार जनजाति का धार्मिक पुरोधा कौन होता है? तो खरवार जनजाति का धार्मिक पुरोधा कौन होता है? तो उसको कहते हैं बेगा। क्या कहते हैं? बेगा, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला है कि मांझी शासन व्यवस्था में गांव के प्रहरी के रूप में कार्य करता है, कौन कार्य करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी लासेर टंगाई। ऑप्शन डी देख सकते हैं आप, तो इसको आगे कर देते हैं। ऑप्शन डी है ये लासेर टंगाई, उसको कहा जाता है। चलिए ये आगे जो क्वेश्चन है उसको भी देखिएगा। क्वेश्चन है कि महान क्रांतिकारी अरविंद घोष की शिक्षा दीक्षा की शुरुआत झारखंड के किस शहर में हुई? चलिए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए देवघर में। ऑप्शन ए देवघर में। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है, बुद्धू भगत का जन्म किस परिवार में हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उरांव। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उरांव। चलिए आगे जो सवाल है उसको देखते हैं। अगला आठ नंबर है कि कार्तिक उरांव के नेतृत्व में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी उन्नीस सौ अड़सठ में। उन्नीस सौ अड़सठ में। चलिए कार्तिक उरांव के नेतृत्व में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शिबू सोरेन द्वारा सोनोत संथाल समाज का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी उन्नीस सौ सत्तर में। चलिए बहुत फटाफट मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपका परीक्षा सामने है, रोज दो तीन चैप्टर में बता सकूं।
मैं पार्ट वाइज बता रहा हूँ इसलिए क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो रहेगा तो पढ़ने का मन नहीं करेगा, कम लंबा रहेगा तो उसको देखिएगा फटाफट। चलिए सवाल है कि जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की निम्न प्रमुख जनजातियों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करते हुए सही विकल्प का चयन करें। तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका सबसे पहले आ जाएगा संथाल, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा आपका उरांव, उसके बाद आ जाएगा मुंडा, उसके बाद हो जाएगा हो। तो संथाल, उरांव, मुंडा, हो यानी तीन दो चार तीन, तीन दो चार एक कौन में है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे का सवाल क्या है। आगे जो सवाल है वो है, यहाँ कर देते हैं कि किसने खरवार आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया? तो खरवार आंदोलन का नेतृत्व प्रदान किया था आपका भागीरथ मांझी ने, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है, तिलका मांझी ने अपने आंदोलन के दौरान साथियों को संदेश भेजने के लिए किस प्रतीक का प्रयोग किया? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, साल के पत्ते का। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, हजारीबाग में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, सरस्वती देवी ने। चलिए अगला सवाल, रामनारायण सिंह को छोटा नागपुर केसरी की उपाधि किसने दी थी? चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राजेंद्र प्रसाद ने। चलिए झारखंड पार्टी का विलय जो है निम्न में से किस पार्टी में किया गया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, कांग्रेस पार्टी में। चलिए नीचे दिए गए जनजातियों को उनके धार्मिक विशेषज्ञों से यानी पुजारियों से सम्मिलित करते हुए सही विकल्प का चयन करें। तो क्या हो जाएगा इसमें? तो देखिए मैं बता देता हूँ, यहाँ आ जाइए। संथाल, संथाल का हो जाएगा, हो जाएगा आपका नाइके, याद रखिएगा। मुंडा का हो जाएगा पाहन, याद रखिएगा। और हो का क्या हो जाएगा? हो का हो जाएगा आपका देवोनोवा और चेरो का हो जाएगा आपका गोसाई, याद रखिएगा। अब आप इसको मिला सकते हैं क्या क्या होगा। चलिए नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित त्योहारों में से कौन एक महिलाओं द्वारा संपन्न होता है? तो इसका आंसर क्या होगा? महिलाओं द्वारा संपन्न होता है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जनी शिकार। चलिए जनी शिकार कहते हैं इसको। झारखंड राज्य का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, पश्चिमी सिंहभूम। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड की अर्थव्यवस्था में द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक योगदान रहा है, किसका रहा है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विनिर्माण का। चलिए झारखंड जनजातियों में जिनका सर्वाधिक विकास हुआ वे कौन है? तो देखिए झारखंड के जनजाति में सर्वाधिक विकास होने वाला जो है वो आपका ऑप्शन ए उरांव हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है पूछ रहा है, तो इसमें जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका बी, आदिवासी सकम रामदयाल मुंडा। ये सुमेलित नहीं है, बाद बाकी सब सुमेलित है, याद रखिएगा। चलिए, झारखंड राज्य में अवस्थित मंदिरों व उसके स्थलों के संबंध में कौन एक सत्य है? देखिए वैद्यनाथ मंदिर जो है, वैद्यनाथ मंदिर आपका देवघर में, ये सत्य है, ठीक है। वैद्यनाथ मंदिर कहाँ है? देवघर में। ये क्या है? ये सत्य है। इटखोरी मंदिर चतरा में, ये भी सही है। बासुकीनाथ मंदिर दुमका में, ये भी सही है। झारखंडी धाम हजारीबाग में, ये गलत है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, झारखंड का राजकीय नृत्य क्या है? तो झारखंड का राजकीय नृत्य जो है वो क्या है, वो आपको पूछा गया इसमें। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, छऊ। चलिए छऊ हो जाएगा। आनंदी गीत किस समय गाया जाता है? आनंदी गीत, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए आनंदी गीत जो है वो गाया जाता है आपका शादी ब्याह के समय। चलिए अगला सवाल है, मधुबन किस धर्मावलंबियों के लिए पवित्र स्थल है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जैन धर्मावलंबियों के लिए। चलिए, फादर हाफमैन द्वारा 1915 ईस्वी में रची गई एक प्रसिद्ध रचना निम्न में से कौन सी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एनसाइक्लोपीडिया। चलिए अगला सवाल देखिए, देशेर कथा की रचना निम्न में से किसने की थी? तो देशेर कथा की रचना आपका किया था सखाराम गणेश देउस्कर ने। चलिए, झारखंड की सॉरी क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पश्चिम सिंहभूम। चलिए आगे जो सवाल है उसको देखते हैं। झारखंड का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? देखिए झारखंड का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो पारसनाथ, याद रखिएगा। कौन सा है? पारसनाथ। चलिए आगे सवाल क्या है देखिए, रांची पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? तो रांची पठार की औसत ऊंचाई कितनी है ये आपको बताना है। क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 600 मीटर। चलिए, निम्न में से कौन सा संस्थान मेरू यानी हजारीबाग में अवस्थित है? देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सीमा सुरक्षा बल प्रशिक्षण केंद्र एवं स्कूल, ऑप्शन डी याद रखिएगा। चलिए, National University of Study and Research in Law की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा 2010 में। चलिए, झारखंड के किस नदी के रेत में सोना पाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी स्वर्ण रेखा। निम्न में से कौन सा एक क्रिकेट खिलाड़ी झारखंड राज्य से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए पृथ्वी शाह। ये जो है क्रिकेट खिलाड़ी झारखंड राज्य से संबंधित नहीं है, बाद बाकी सब आपका क्रिकेट खिलाड़ी झारखंड राज्य से संबंधित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। महेंद्र सिंह धोनी को, ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी को वर्ष 2018 में किस सम्मान से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पद्म भूषण से। चलिए, Tata Engineering and Locomotive Company Telco का स्थापित हुआ, कहाँ हुआ? तो आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जमशेदपुर में, क्योंकि यह खुद लिखा है टाटा, ठीक है, और टाटा कहाँ है? तो जमशेदपुर में। झारखंड में तांबे का जो कारखाना है कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? झारखंड में तांबे का कारखाना कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी घाटशिला में, ऑप्शन बी। चलिए, यूरेनियम प्रोसेसिंग प्लांट कहाँ अवस्थित है? यूरेनियम प्रोसेसिंग प्लांट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी घाटशिला में। चलिए, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी घाटशिला में। चलिए अंतिम सवाल है, झींक पानी सीमेंट संयंत्र किस जिले में है? झींक पानी सीमेंट संयंत्र किस जिले में है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी पश्चिमी सिंहभूम में। तो आज का ये झारखंड जीके आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। तो फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।